नमस्कार में हुनी विद्धा भारत जब भी पडोसी देश पाकिस्तान के साथ संबंध सुधारने के लिए आगे बढ़ता है तो बाचीत का नाचा करने वाला पाकिस्तान मौका पाते ही पीठ में चुरा भोग देता है यही वजह है कि दोनों देशों के बीट संबंध कभी सामाने नहीं रहे इस धूर्ट पडोसी देश के साथ संबंध को लेकर भारत को एक बार फिर सवालों का सामना करना पड़ा लेकिन विदेश मंत्री एस जैशंकर ने इन सवालों का जबरदस्त जवाब दिया दरसल विश्व आर्थिक मंच के अध्याक्ष बोर्गे ब्रेंडे के साथ बादशीत के दोरां विदेश मंत्री एस जैशंकर से पाकिस्तान के संबंध में कुछ सवाल पूछे गए तो विदेश मंत्री ने कहा मैं कहना चाहूंगा कि एक को छोड़कर सभी पडोसियों का खशेत्रिय सहयों के मामले में बहतरी नितिहास रहा है स्थिती बदलने पर कई लोगों के लिए ये स्वाभारिक बात है शायद ही किसी कोई अहसास था कि अनुचे 370 समविधान में एक अस्थाई विवस्था थी और इसके कारण जम्मो कश्मीर राज में कई राश्ट्रिय कानून लागू नहीं होते थे ये सब उनके लिए नई बाते थी जबेज जैशंकर से पूछा गया कि उसके साथ क्या गतिरोध बना रहेगा तो उन्होंने कहा कि उमीद है कि एक दिन वो क्शेत्रिय सहयोग में शामिल होगा आप एक पल के लिए कश्मीर को अलग रख दे आज हर किसी के साथ व्यापार व्यवसाय और संपर्क बढ़ रहे हैं निश्यत रूप से किसी न किसी स्तर पर इसका प्रभाव पड़ेगा क्योंकि आप हर किसी को उस सहयोग से संब्रध होते देखेंगे मैं हमेशा आशानवित रहूँगा मैं जानता हूँ कि हमारे समक्ष बड़ी चुनोतिया है उनके साथ समझ की समस्या है जिससे उन्ह बाहर निकलना होगा राष्ट्रवाद पर बात करते हुए जेशंकर ने कहा कि भारत एक अपवाद है क्योंकि हम अधिक राष्ट्रवादी है किन्तु साथ ही हम राष्ट्रिय वाधी और अंतरराष्ट्रिय होने के बीच इस रिष्टी से कोई तनाव नहीं देखते हैं कि विश्व के साथ अधिक संपर्क बढ़ाया जाए लिहाजा राष्ट्रिय ता हमारे लिए कोई नाकारात्मक भावना नहीं है दक्षिनेशिय सहयोग के बारे में बात करते हुए जेशंकर ने कहा भारतिय उप महाद्वीप में एक शेत्रिय आर्थिक सहयोग सबसे कम है और शपत ग्रहन संहारों में पडोसी देशों को आमंत्रित किया था बतादे साल 2014 में जब बीजेपी ने प्रचंड बहुमत के साथ जीत तरच की थी तो पीम नरेंद्र मोदी के शपत ग्रहन में सार्क देशों को आमंत्रित किया गया था इस संगठन में पाकिस्तान भी शामि हुए थे इसके बाद PM Modi खुद पाकिस्तान जा चुके हैं लेकिन PM Modi के दौरे के बाद ही पाकिस्तान परस्त आतंखवादियों ने उरी में हमला कर दिया इसके बाद से ही पाकिस्तान के साथ भारत के संबंथ और बिगड़ गए हुए रसे अपना स्ब्सक्तान के बारत को किस बाद सटो वका more जिएiren पाद्कान या्री एपान के इसके प्रॉष एक्टि नाहर रभस है अवसके इस तो उसकी अपना के बा partnerships अराभस मेख इसकेन से बाद स्क्रेटर के दिर्क जिएवमन मॉनम ऐसमी अनी अवड़ अवचित अप्रचनिट टो वीट अवेट इना भीडिवाश्ट चाहिए और भी तेहिंगा देहीं वाथ ऑारी वेजिंग एगाल, इनाव एट इंदिया, वेफ एवान प्रफ अवेश अवेश्ट इना, वेट अवेश्ट अवेश्ट प्रफू यहुट्ट अंदी इस इसे में वेह जो प्रेंगी हैंशिता लिए झालजिया इनुट हैंजिए एल जो पूरणिया, जो आप बोले झालजिया, इसलिए जो फौरा जिल कानगी पौराश रिए जो बातने टेजिए करणिया, हैंजिया एंदिया जते हैंजिया, जो वू्यान्टेट but most of the others are really interactions, and then I have Brookings and Heritage on my third day. Congress, as you know, is not in session, so actually that's normally you are there too, and in New York. The New York, since I didn't have a chance to meet any of you in New York, I'll just kind of give you a flavour of what happened in New York. We did this time a number of plurilaterals, seven if my memory serves me right, which is quad, I mean somewhere at my level, somewhere at PM's level. The ones at PM's level were FIPIC, the Pacific Island and the CARICOM. And these two are important because one, there are very large number of small states there, and now, today we have really a big development assistance program and they do focus on states, on regions such as FIPIC and CARICOM. With FIPIC, we've also been active in working with them in responding to natural disasters, well CARICOM too I guess, and CARICOM has the ethnicity angle as well. Many of the countries have large Indian communities there, Indian origin communities there. So those were the two that PM did. I did QUAD, I did BRICS, I did IPSA, I did SARC, and I did G4. So those were at my level. And as you can see, each one really had a different focus. So the combinations were different, the agenda was different. But again, I would cite that to you really as a kind of broadening of foreign policy in many ways. Now, apart from that, you know, PM also did a number of bilaterals, I also did a number of bilaterals. I forget his number, I, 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 yeah. Okay. There's some number which is in a tweet. He did 16 bilaterals. Okay, yeah. And whatever my number was, it's in the tweet, so you can, you can, you, you can look at it. It is 40 something. And, look, I would say, in, in most cases, it was actually the meetings were sought by the other party. Because today people are interested in meeting us and talking to us. They do see a government which is very empowered by the electoral mandate that it had. They do look at India as a, as a growing economy where, you know, the, the, which is both a source of new demands and new capabilities. So, again, a lot of it, a lot of those conversations were really, in a way, very bilateral in the sense, you know, the country X was interested in what they could do with us and what we could do with them. Depending, of course, on the country, you would have a lot, a regional issue or a larger global issue. I mean, so, it would, it would depend very much on the, on the country concerned. The, there were, there were some other events, some of which are, that, you know, this was, for us, a very satisfactory trip, that we were able to make our mark, make our impact globally. We were able, in a number of areas to convince various countries on issues which were of importance to us. You know, overall, my reading would be most countries do have a sort of respect for the achievements of the last few years, do want to sort of build strong relationships with us for the future. And, of course, for me, the Washington trip is really tending to a bilateral relationship, which is very important. And, which, you know, history has shown, you need to keep paying attention all the time. So, why, why don't I stop there? I'm sure you'll have some, a lot. I mean, it was, it was a very comfortable meeting, as I said, this is not the first time I'm meeting him. A big part of it was spent on various bilateral issues, and, you know, in a sense we were doing stock taking post PMC meeting with Donald Trump. And, both of us felt that, you know, while the trade issue had progressed for the larger relationship, it was important that we see some early results out there. We, obviously, discussed our immediate region.